नमस्कार, कैसे हैं आप? भारतीय राजनीति के धुरंधर खिलाड़ी रहे लालू प्रसाद यादव। लालू जब जेल जाने लगे तो अपनी पांचवी फेल बीबी को, राबड़ी देवी को मुख्यमंत्री बना दिया। वैसे कहते हैं गांव में वो पांचवी पास है। अभी हाल में एक MEDIA से बात करते हुए राबड़ी ने कहा कि गांव में पांचवी के आगे पढ़ाई नहीं होती थी, इसीलिए हमारी पढ़ाई रुक गई। राबड़ी मुख्यमंत्री बन गई, लालू की उत्तराधिकारी, और संभवतः देश में तो कम से कम दूसरी मिसाल नहीं कि किसी का मां और बाप दोनों चीफ मिनिस्टर हो। तेजस्वी और तेज प्रताप वो खुशकिस्मत पुत्र हैं जिनके माता और पिता दोनों चीफ मिनिस्टर रहे। लेकिन कमाल की बात यह है, दोनों के दोनों नौवीं पास तक नहीं कर। तेजस्वी नौवीं फेल हैं और कहते हैं बड़ा बेटा तो पांचवी फेल, जिसका माँ बाप दोनों चीफ मिनिस्टर रहा हो बिहार जैसे राज्य का, जिसके पिता उस दौर में सत्तर के दशक में पोस्ट ग्रेजुएट हों, पटना यूनिवर्सिटी छात्र संघ के नेता हों, उसके बेटे की यह दुर्दशा हो सकता है ईश्वरीय न्याय हो। क्योंकि लालू प्रसाद यादव का पूरा राज जंगल राज के रूप में जाना जाता है और जब तक लालू का राज रहा तब तक बिहार के छात्र भगौड़ा होते रहे, बिहार से भागते रहे। आज स्थिति ये है कि जिस बिहार की पूरी पूंजी शिक्षा है, जिस बिहार में यदि आप बिजनेस की बात करें तो वहां के अखबारों में आपको सिर्फ और सिर्फ कोचिंग सेंटर्स के ऐड दिखाई देते देंगे। जहां पर कोई रोज प्राइवेट कंपनी नहीं जाती, उस राज्य के डिप्टी सीएम हैं नौवीं फेल तेजस्वी यादव। और तेजस्वी यादव आजकल GDP के ज्ञाता हो गए हैं। कोई उनसे पूछ ले कि GDP का फुल फॉर्म क्या है तो आए बाएं बकने लगेंगे। लेकिन तेजस्वी का भी एक वीडियो वायरल हो रहा है।
इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में, इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में सबसे ज्यादा नंबर वन पे बिहार है। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट को लेकर GDP में जो है डबल डिजिट में हम लोग आ गए। पाँच लाख लोगों को सरकारी नौकरी का जो है लगभग चार ही डिपार्टमेंट से तय हो गया।
सामने से फ्रेम आ जाएगा, देखो ऊपर हेड कितना छूटा हुआ है।
तो इन लोग।
तेजस्वी ने कहा है कि बिहार की GDP देश में सबसे बड़ी है। है ना कमाल की बात।
राज्य के डिप्टी सीएम हैं, नौवीं फेल हैं, GDP के एक विद्वान हैं, लालू यादव के बेटे हैं, चूंकि एम वाई समीकरण उनके पिता ने गढ़ा है, जातिगत जनगणना की मान्यता हो गई है, उस जनगणना में यादवों की संख्या बिहार में जाति के हिसाब से सबसे ज़्यादा है और मुसलमानों की संख्या नंबर टू। लालू ने दोनों का गठजोड़ बना रखा है, एम वाई की गठजोड़, और उसके बाद लालू को कुछ करने को नहीं। लेकिन इस तेजस्वी यादव का ज्ञान क्या बिहार की जनता के लिए उनका मजाक नहीं बनता? जिस बिहार में इतनी बड़ी संख्या में, जिसका अतीत इतना बेहतर है शैक्षणिक रूप से, उस बिहार की ये बदतरी है। उसका डिप्टी सीएम GDP का ज्ञानी हो गया है और जो बिहार आर्थिक दृष्टि से पिछले पायदान पर है, शैक्षणिक दृष्टि से पिछले पायदान पे है, जहां एक प्रतिशत भी कोई रोजगार लेकर नहीं जाता, रोजगार को लेकर के कोई कंपनी Uttar Pradesh भी वैसे नहीं जाती थी, लेकिन योगी आदित्यनाथ के राज में कायाकल्प हो गया और यूपी देश में दूसरा स्थान पा गया। बिहार उससे भी कुछ नहीं सीख रहा, लेकिन बिहार के डिप्टी सीएम ज्ञान GDP की दे रहे हैं और ज्ञान इस कदर कि पूरे गुजरात को गाली देते हैं और कह देते हैं कि पूरी गुजराती ठग होते हैं। जिस गुजरात में जाकर के बहुत बड़े पैमाने पर बिहार के मजदूर काम करते हैं, जिस गुजरात की अर्थनीति का सेंटर पॉइंट बिहार के मजदूर होते हैं, जो बिहार के मजदूर बिहार गुजरात जाकर खुश होते हैं, उन अपनी अपनी आर्थिक स्थिति ठीक करते हैं, रोजगार का उनके लिए जो जरिया गुजरात है, उस गुजरात को तेजस्वी यादव ने कहा है कि वो गुजराती ठग होते हैं। यदि उनके बयान को पूरा स्वतः पढ़ूं जो कोर्ट में रिपोर्ट में है कि आज देश की हालात में सिर्फ गुजराती ठग हो सकते हैं, उनके ठग को माफ भी कर दिया जाएगा, एलआईसी बैंक का पैसा भी दे दिया जाएगा, फिर भी वो भाग जाएगा, तो कौन जिम्मेदार है?
हालात में देखा जाए तो सिर्फ गुजराती ठग हो सकते और उनके ठग को माफ किया जाए। क्या एलआईसी का पैसा, बैंक का पैसा दे दो, फिर वो लोग लेके भाग जाएगा तो कौन जिम्मेवार होगा? या ये भाजपा ही भाग जाए तो क्या होगा? तो आप तो जान ही रहे हैं कितने लोग ऐसे हैं, इनके दोस्त, इनके यार, जो भ्रष्टाचार कर रहे हैं, लेकिन ये लोग का तोता जो पिंजरा से नहीं निकलता इनके लिए।
इस मामले में गुजरात में तेजस्वी यादव के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई 21 मार्च को और अब कोर्ट ने उनके खिलाफ वारंट जारी किया। वारंट पहले ही नहीं है, दरअसल इस मामले में 22 लोगों की गवाही हो चुकी हुई है और 22 सितंबर के लिए तेजस्वी यादव के खिलाफ वारंट जारी हुई है।
तो तेजस्वी इसमें साफ साफ rahul gandhi की तरफ फंसते जा रहे हैं और जेल जाना तय है। अब तेजस्वी के लिए एक GDP उनका जेल जाना बन गया, जैसे वो कहते हैं कि GDP में बिहार सबसे आगे है, तो सबसे तेजी से तेजस्वी किस मामले में जेल जाएंगे, अब ये महत्वपूर्ण है। पिता ने अथाह संपत्ति बनाई, उनके नाम कर दी, तो लैंड फॉर जॉब मामले में तेजस्वी जमानत पर चल रहे हैं। इस मामले में भी अब उनको जमानत चाहिए या सीधे जेल जाएंगे, क्योंकि ये पूरे मामले की सुनवाई गुजरात की अदालत में हो चुकी हुई है। हरेश मेहता नामक कारोबारी ने कहा है कि तेजस्वी के इस रवैये के कारण पूरे गुजरात की बदनामी हुई है। गुजरात एक व्यापारिक स्टेट है और इस लिहाज से तेजस्वी जैसे नेता जो बिहार के डिप्टी सीएम हैं, उसके बयान से गुजरातियों की छवि खराब होती है, उससे उनका बिजनेस खराब होगा, इसलिए उनके ऊपर मानहानि का केस आर्थिक रूप से और क्रिमिनल रूप से ठोंका जाए। तो तेजस्वी अब GDP का हिसाब जेल में देंगे। कहते हैं कि बाप के बल पे आप कुछ भी हासिल कर लीजिए, लेकिन आपकी अपनी योग्यता आपके मुंह खोलते ही साबित होता है। तेजस्वी इसे बेहतर साबित कर रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद।